हलो फ्रेंट्स वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल मार्केट ग्यान में आज के में इस वीडियो में बात करने वाले हैं यस बैंक के बारे में यस बैंक की एनूल रिपोर्ट सामने आई है बहुत बड़ी चीज़ां देखने को मिली हैं जो की एक्सपेक्टिड भी नहीं थी ऐसे कुछ नंबर्स देखने को मिले हैं जो की मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ और यहां से आपको पता चलेगा कि आख होती तेजी से दोड़ते वो नजर आ जाएगा तो इन सारी चीज़ों के मारे में हम यहां पर डिसकसन करने वाले हैं वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरू कर दीजेगा चैनल पर अगर आप परश्टायम विजिट कर रहे हो तो प्लीज चैनल को सब् रुपए 45 पैसे तक गया था लेकिन जो क्लोजिंग होई थी वह एक परसेंट के आसपास आपको देखने को मिली सतरा रुपए 35 पैसे पर यानि कि कल के दिन एक आपको उच्छा तो देखने को मिलाता है जबकि वॉल्यूम उतना ज्यादा नहीं था जितना अभी एवरेज आ रहा है फिर भी अगर आप देखोगे तो मुमेंटम एक अच्छा कासा बन गया था और यहां से अगर आप देखते हो तो एक चीज और डेफिनेटली बन जाती है कि मंडे को अगर यही सारी चीजे रहती है एक अच्छा वॉल्यूम आ जाता है तो एक बड़ी तेजी जो को जो अगले हफते जो आएगा सनिवार को वहां पर आपको क्वाटरवन के नंबर्स देखने को मिलेंगे यह बैंक के और जिस अकॉर्डिंग अभी स्नाप्शॉट्स और आए हुए थे उससे तो लग रहा है कि यहां पर जो यह बैंक के नंबर्स हैं वो काफी जादा और एक बादी फिर से जो यह बैंक की प्रॉपिटेबलेटी है वो इंक्रीज हो जाए यहां पर जिन भी लोगों ने इंवेस्टमेंट किया हुआ है उनके शियर प्राइस के थुरू उनका इंवेस्टमेंट भी इंक्रीज हो जाए अब हम से यहां पर चलते हैं सेकिंड अ किसी भी कंपनी के लिए वो होने वाली है और उसके लिए अगर आप यहां पर देखोगे तो एक्सपेक्टेशन बहुत जादा है कि इस मीटिंग में कुछ बड़े-बड़े डिसीजन जो है वो लिए जाए जैसे कि फंड रेजिंग कुछ अपॉइंट्समेंट वगरा बह को भी कुछ फैसलें लिए जा सकते हैं यानि कि बहुत यहाद इंपॉर्टेंट जनरल मीटिंग रहने वाली है यह वाली और इसकी डेट जो निकलका है अठारह अगस्त दो नोटेस यहां से अल्रेडी दिये जा चुके हैं एक आपको देखने को मिलता है क्वार्टर वन के तो यहां पर देखोगे के जो इंपृटर यहां पर देखोगे को यहां पर एस डाइरिक्टर इंपॉंट किया जाुकी अगर आप देखो घुनSch हैं फिर अगर आप देखोंगे तो यहां पर कुछ इस्पेशल जो और जो इस्पेशल रिजॉलिशन होते हैं उसके थ्रू भी अगर आप यहां पर देखोंगे तो जो अप्रूबल है वह स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ भी बहुत सारी चीजों के साथ लिया जा सकता है कि यह सारी चीज भी यहां मेंशन करी गई है लेकिन अब जो आता है वह आता है मेन हाइलाइड यानि की दो जर बाइस टेश फाइनेशल एर की मेन हाइलाइड क्या रही है वह यह है कि कंपनी के टोटल नेट इंकम जो है वह ग्यार जार आठ सो च्वाली से लेवन थाउज चीज जरू खराब हुई थी लेकिन अगर आप देखोगे तो इंपैक्ट नहीं बड़ा है पिर अगर आप देखते हैं जो न्यू सेंक्षन या डिस्पर्समेंट हुआ है यह सबते बड़ी चीज़ है करियोबन एक लाख करोड वन लाख करोड के न्यू डिस्पर्समेंट हुए है साथ के साथ नेट एंपिए अब केवल रह गए हैं पॉइंट एट परसन यानिकी एक परसन से भी कम हो चुके हैं सी ए आर यानिकी कैपिटल एडिकेसी रेशियो रह गया है 17.9 बहुत ही बड़ा इंप्रूमेंट यहां पर कासा रेशियो 30.8 परसन यह भी बहतरीन है और अगर आप देखोगे तो रिटेल और समी सेग्मेंट में अगर हम टोटल एडवांस इसका शेर देखते हैं तो वह 59 परसन परस निकल के आता है बहुत बड़ा इंप्रूमेंट इन्होंने जो फोकस करके किया है इस सेग्मेंट है बहुत इंप्रेसिव नजर आता है पिर अगर आप यहां पर देखते हो तो और भी बहुत सारी चीज़ें हुई है जैसे की न्यू एज प्राइवेस सेक्टर बैंक में जो यानि की यस बैंक में करीवन 7.5 मिलियन कस्टमर्स जुड़े हुए हैं और अगर आप देखते हो इनके टोटल एडवांस इस यहां प पर नंबर वन हैं यूपी आई सेग्मेंट में मैंने आपको पहली वदाया था कि इनके पास मार्केट का नंबर वन है नैप्ट आउट वर्ड यानि की नंबर वन नजर आती है नंबर टू कहां पर है अमंग लाज साइज बैंक इन दी बेस्ट प्लेश टू वरक इन इंड चीज़ां मेंशन करी गई है यानि एक बहतरी जो आउट लूक नजर आ रहा है अभी तक वह आपको यहां पर समझ में आएगा कि चीज़ां काफी ज्यादा पॉलिटिव होती वी नजर आ रही है अब इनकी तरफ से तो बहुत सारी चीज़ां यहां पर मेंशन करी गई है अब यहां चीजर लेकिन हमारा काम क्या है कि सारी चीजों पर उसके बाद अपना निकालना कि हमें क्या लगता है कि जो अबर रहे हैं और जाद जा सही नजर आ रही है लेकिन आभी यहां से एक चीज और आपकि कुछ क्लारटी मिल जाएगी कि हां यह प्रोविजिनिंग वाला सिनेरियो हमेशा ही होता रहेगा तो फिस तो दिक्कत हो जाएगी तो फिस तो कुछ और स्ट्रेडिजी बनानी पड़ेगी लेकिन हाँ इस बार अगर प्रोविजिनिंग में चीज़ा सही करती नेट प्रॉफिट इ अच्छा काम कर लिया वह उस चीज पर पिछले क्वाटर नंबर्स के देखकर तो चीज अमेरे काल से पॉइटिव हो जाएंगी अदर्वाइस फिर से नेगेटिव ही रहने वाली है आपके आपको अपीनियन का है कॉमेंट में आप जरू मेंशन करिए वीडियो में फिलाल इतना ही वीडियो कर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक जरू कर दीजेगा चैनल का वश्ना विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब दीजेगा धन्यवाद